गुड मॉर्णिंग बच्चों के व्यवस्थित रूप को वाक्य कहते हैं जैसे बैठो एक शब्द है लेकिन यह अपनी बात सपस्ट कर देता है अखाद रमा क्या करती है इस विशा में यह सपस्ट होता है कि रमा गाती है यहाँ पर वाक्य के दो अंग है एक रमा दूसरा गाती है तो वाक्य के दो अंग कौन कौन से हुए एक उदेश्य दूसरा विधे है उदेश्य वह होता है जिसके विशा में बात हो रही है अर्थार रमा के विशा में बात हो रही है तो यहाँ पर रमा गाती है में रमा उदेश्य है गाती है वह क्या करती है इस विशा में बताते हैं तो इसलिए गाती है उदेश्य नहीं होगा इसी प्रकार पुर्शोतं राम दश्रत के बेटे थे यहाँ पर पुर्शोतं राम उदेश्य है उदेश्य में विशेशन भी आते हैं और करता भी आता है तो दोनों का संग्या और विशेशन दोनों ही एक उदेश्य में ही आएंगे विधेय में नहीं आएंगे अर्थात यहाँ पर जश्रत के बेटे राम की बात हो रही है जो पुर्षोतम है यह उनकी विशेष्टा है दूसरा होता है विधेया विधेया उदेश्य के विशे में जो भी बात कही जा रही है अर्थात जो बात हो रही है वहें विधेया कहलाती है जैसे रमा गाती हैं में गाती है रमा क्या कर रही है गाती है तो यह गाती है शाब्द विधेय है पुर्षोतम राम दश्रत के बेटे थे यहाँ पर पुर्षोतम राम के विशे में बात की जा रही है कि वह कौन थे दश्रत के बेटे थे इसलिए यहाँ पर दश्रत के बेट थे यह विधेय हैं तो बच्चों अब हम वाक्य के भेद जानेगी वाक्य के दो आधार पर भेद होते हैं एक रचना के आधार पर और दूसरे अर्थ के आधार पर सबसे पहले रचना के आधार पर रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं पहला है सरल वाके, दूसरा है सयुक्त वाके और तीसरा है मिश्र वाके सरल वाके जिसमें एक उदेशे और एक विधेय होता है जैसे वर्षया हो रही है, यहाँ पर वर्षया उदेशे है और हो रही है विधेय है वह स्कूल जाता है वह उदेश्य है और स्कूल जाता है विधेय है इसलिए ये सरल वाक्य हैं इसके बाद आते हैं सयुक्त वाक्य जिसमें दो सरल वाक्यों को योजक शब्दों जैसे और, तथा, वे, किंतु, परंतु इनसे जोड़ कर एक वाक्य बनता है जैसे रमा गाती है और लता नाचती है यहाँ पर रमा उदेश्य है गाती है विधेय है इसको दूसरे वाक्य के साथ और योजक शब्द से जोड़ दिया गया है लता नाजती है लता उदेश्य है और नाजती है विधेय है अर्थाथ इसमें दो उदेश्य हो गए हैं और दो विधेय हो गए हैं इसी प्रकार राम पढ़ता है परंटू सीता खेलती है यहाँ पर भी राम और सीता दो उदेशे हैं पढ़ता है और खेलती है यह दो विधेये हैं इन दोनों वाक्यों को परंटू से जोड दिया गया है इसलिए यह संयुत वाक्य बन गया है अब आती है मिश्र वाक्य की बारी अर्थात जिसमें एक प्रधान वाक्य होता है और दूसरे वाक्य उस पर आशरित होते हैं इसमें वह जो जूतों जहां वहां जैसा वैसा कि वर्ना आधी शब्दों का प्रयोग होता है जैसे मुझे इस बात की खुशी है कि आप पास हो गए वरना आपका साल बरबाद हो जाता यहाँ पर मुझे इस बात की खुशी है ये बात समझाने के लिए इसके उप वाक्य इस पर जो आश्रित वाक्य हैं उन्हें की और वरना से जोड़ दिया गया है तो इसलिए ये मिश्रवाक्य बन गए हैं जैसे आपकी वह कुस्टक कहा है जो आप कल लाए थे यहाँ पर जो योजक शब्द है इसलिए यह मिश्रवाक्य है जब पानी बरस रहा था तब मैं घर के भीतर था यहां पर जब और तब से वाक्य जोर दिया गया है इसलिए यहां भी यह मिश्र वाक्य है तो बच्चों दूसरा भेद है अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद यह आठ होते हैं इसको याद करने का एक तरीका है विधा ने निश्या से आज्या लेकर प्रश्ण पूछा और अपनी इच्छा या संदेह को विस्मयादी संकेत से बताया यहाँ पर सबसे पहला है विधान वाचक, दूसरा है निशेद वाचक, तीसरा है आज्या वाचक, प्रश्ण वाचक, इच्छा वाचक, संदेह वाचक, विस्मयादी बोधक या विस्मयादी वाचक और संकेत वाचक ये आठ भेद हैं अर्थ के आधार पर अब इनकी व्याख्या करते हैं विधान वाचक वाक्य वे होते हैं जिन वाक्यों में कार्य के करने का बोध हो जो शाश्वत सत्य हो जैसे सूर्य पूरु से निकलता है सूर्य पूरु से ही निकलता है इसलिए यह विधान वाचक है प्रित्वी अपने अक्ष पर घूमती है इसलिए यह भी विधान वाचक है अर्थात यह सही है यह एक सत्य वाक्य है इसलिए यह आपर विधान वाचक में आया उसके बाद आता है निशेद वाचक अर्थात जि किसी कारिय के नहीं होने का बोध हो जैसे वह आज विद्याले नहीं जाएगा वह बाजार नहीं गया अर्थाद विद्याले नहीं जाना कारिय नहीं होना बाजार नहीं गया अर्थाद यह कारिय भी नहीं हुआ इसलिए ये निशेद वाचक वाक्य में आएंगे अब आते हैं आज्या वाचक जिस वाक्य में किसी प्रकार की आज्या का बोध हो जैसे तुम उसके साथ जाओ बाहर खड़े हो जाओ बैठो दर्वाजे पर रहो इस प्रकार के शब्द जिस वाक्य में प्रियोग होते हैं वे आग्या वाचक होते हैं अगला भेद है प्रश्न वाचक वे वाक्य जिन में प्रश्न पूछे जाने का बोध हो अर्थात कोई ना कोई स्वाल मन में हो और वहें हम किसी से पूछते हैं वहें प्रश्न वाचक वाक्य होता है जैसे तुम कहां जा रहे हो, आप क्या कर रहे हैं, इसका पाज़ना बेदवचो इच्छा वाचक, अखाद जिन वाक्यों में इच्छा, शुब कामना, आशिश आदि का बोध होता है, उन्हें इच्छा वाचक वाक्य कहते हैं, जैसे देरगायू हो, किसी को आशिरवाद दि कहते हैं, देरगायू हो, चरंजीवी हो, भगवान तुम्हारी मनों कामना पूरी करें, अर्थात, आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण हो, तो यह इच्छा वाचक होते हैं, अगला है संदेह वाचक, जिन वाक्यों में कारिये पूर्ण होने में संदेह हो, पता नहीं वहें जब कार्य पूरा हुआ है या नहीं हुआ है उन्हें संदे वाचक कहते हैं जैसे शायद आज वर्षा हो अब होगी या नहीं होगी इसमें संदे हैं वहें मुझे भूल चुकी होगी अर्था ये पक्का नहीं है कि वहें भूली है या नहीं भूली है इसमें भी संदे हैं तो विसमयादी बोधक में जिन वाक्यों में हर्ष, ध्रेना, शोक, भै, इस प्रकार के भाव हों, उन्हें विसमयादी बोधक वाक्य कहते हैं, जैसे, अरे, कितना सुंदर खूल है, छी, कितना गंदा फर्ष है, अगला आता है, संकेत वाचक, जिन वाक्यों में एक क्रिया, जैसे, यदि वर्षा समय पर हुई होती, तो फसल अच्छी होती, यदि तुम परिश्रम करते, तो पास हो जाते, अब आती है, अभ्यास की बारी, वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के अंग कौन-कौन से हैं, रचना के आभार पर वाक्य के कितने भेद हैं, सरल और संयुक्त वाक्य में अंतर स्पस्ट करें, मिश्र वाक्य किसे कहते हैं, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं, संदेह वाचक और संकेद वाचक वाक्यों में क्या अंतर है, विधान वाचक और निशेद वाचक वाक्यों में अंतर स्पस्ट करें, तो बच्चो आज आपने वाक्य विचार के बारे में समझा इसे बार बार देखें समझें और अपनी कौप्या में उतारें और जो अभ्यास के प्रशन है उन्हें अवश्य लिखें दन्यवाद